नमस्कार प्रिय दर्शकों, आज के इस कार्यक्रम में हम चर्चा करने जा रहे हैं मकर राशि वाले जातकों के लिए अप्रैल का महीना कैसा रहने वाला है। फलादेश प्रारंभ करने से पहले आपको एक बात अवश्य बताना चाहूंगा, ये महीना आपके लिए बहुत ही विशेष रहेगा। उसका कारण है कि एक दो नहीं पूरे चार चार ग्रह इस महीने में आपको देना चाह रहे हैं अपना पूर्ण रूप से आशीर्वाद। शनि देव, मंगल महाराज, बुध देव और शुक्र महाराज का आशीर्वाद इस महीने में आपके जीवन में नई उन्नतियों का करने जा रहा है आगाज। क्या-क्या श्रेष्ठ कारक लाभ देखने को मिलेंगे, ये संपूर्ण जानकारी आपको बड़े सूक्ष्म शब्दों में प्रदर्शित करूंगा, किंतु सर्वप्रथम स्थिति में चर्चा करते हैं पहले सुख की, जिसे शास्त्र कहता है निरोगी काया। आपके लग्न के स्वामी शनि महाराज द्वितीय भाव में उदयगत अवस्था को प्राप्त कर चुके हैं। इस महीने में उदय अवस्था के चलते ये एक बहुत ही श्रेष्ठ कारक संकेत दे रहे हैं कि पहले सुख की अवस्था, जिसे निरोगी काया कहा जाता है, वो आपके लिए पूर्ण रूप से पक्षकारी अवस्था को दर्शा कर देगी। आपका स्वास्थ्य बड़ा पुष्ट रहेगा। आपके निर्णय लेने की स्थिति का योग बहुत ही अच्छी अवस्था को दर्शा रहा है, जो कि आपको धन से पुष्ट करे। समाज में, परिवार में, कुटुंब में, कर्म क्षेत्र में आपकी दक्षता और एक्टिवनेस दिलाएगी इस महीने में आपको यश, मान और प्रतिष्ठा। दूसरा सुख होता है मित्रों धन की माया, और आपके धन भाव के स्वामी शनि महाराज स्वराशिस्थ होकर उदयगत अवस्था में बने हुए हैं। पिछले समय में ये अस्तगत अवस्था में चल रहे थे और आपने अनुभूति भी की कि धन से संबंधित चीजें प्रॉपर सिस्टम में बैलेंस नहीं कर पा रही थी, किंतु अप्रैल के महीने में आप अवश्य रूप से अनुभूति कीजिएगा, धन से संबंधित जो भी कार्य आपके रुके हुए हैं इस महीने में शनि महाराज की स्थिति आपके लिए पूर्णगत अवस्था का योग बना रही है। दूसरी अवस्था में आयेश आकर आपके धन भाव में बैठे हैं, ये आय में भी वृद्धि करवाएंगे। आपकी डिजायर की स्थिति कोई बनी हुई है, इसे भी इस महीने में मंगल महाराज के आशीर्वाद से पूर्ण होते हुए आप देख पाओगे। और शनि देव जो फाइनेंस दृष्टिकोण से आप अपने आप को वीक फील कर रहे थे, इस स्थिति में और इस महीने में वो वीकनेस समाप्त होते हुए धन के नए आयाम आपके जीवन में करने जा रहे हैं प्रवेश। कर्म क्षेत्र की स्थिति पर यदि हम चर्चा करें तो कर्म भाव के स्वामी शुक्र महाराज पराक्रम भाव में जाकर विराजित हैं, किंतु किस अवस्था में, तो उच्चस्थ होकर। और उच्चस्थ अवस्था के अंदर जब आपके कर्मेश बैठते हैं तो इनका फल ऐसा होता है कि ये आपसे इस महीने में मेहनत तो जरूर से विशेष करवाएंगे, पसीने आपके जरूर से बहाएंगे, किंतु बहुत अच्छी स्थिति है कि मेहनत के रिजल्ट आपको निश्चित रूप से बनकर आएंगे। हर व्यक्ति मेहनत करने को तैयार है, बशर्ते उसका रिजल्ट आ जाए, और वही रिजल्ट देने की इस महीने में बाध्यता ले रहे हैं शुक्रदेव। बेहद सुंदर अवस्था का ये योग आपके लिए बना हुआ है।
इसके पश्चात में 25 अप्रैल को ये आपके चतुर्थ भाव में आ जाएंगे। यहां से इनके और अच्छे रिजल्ट बनकर आते हैं और जो आप मेहनत करोगे 25 अप्रैल के पश्चात में जब ये अपने ही घर को देखेंगे, उस मेहनत का रंग आपके जीवन में ना घोल दे तो मुझे कहिएगा। भाग्य दृष्टिकोण पर यदि हम चर्चा करते हैं तो भाग्य भाव के स्वामी आपके बनते हैं बुध महाराज और कहां विराजित हैं तो आपके चतुर्थ भाव में। चतुर्थ भाव में बुध महाराज की स्थिति बेहद सुंदर अवस्था को दर्शाती है और उसके पश्चात 13 अप्रैल के पश्चात में ये नीचस्थ अवस्था में जरूर जाएंगे, किंतु इनका नीच भंग राजयोग होता हुआ इस महीने में आप देखोगे। और ये नीच भंग राजयोग पूरे महीने ही आपके लिए एक बेहद सुंदर अवस्था को दर्शा रहा है, जहां आपकी मेहनत में धन की पुष्टता को प्राप्त करते हुए भाग्य देता हुआ पाया जाएगा आपका परिपूर्णता से साथ। विद्या दृष्टिकोण पर यदि हम चर्चा करते हैं तो विद्या भाव के स्वामी भी आपके पराक्रम भाव में बैठे हैं और ये आपको संकेत दे रहे हैं कि मेहनत आप कीजिए, रिजल्ट की स्थिति के योग की जिम्मेदारी मैं अपने सर लेता हूं। आपके जितने भी विद्यार्थी हैं, चाहे वो कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, चाहे हायर एजुकेशन कर रहे हैं, आपकी मेहनत की दक्षता के आधार पर शुक्र महाराज शत प्रतिशत आपको रिजल्ट बनाकर देंगे। एक्स्ट्रा एफर्ट्स आपको विद्या में जरूर से लगाने होंगे। बात करें यदि यात्रा दृष्टिकोण की स्थिति क्या संकेत दे रही है तो यात्रा भाव के स्वामी आपके चतुर्थ भाव में आकर बैठे हैं। ये फॉरेन लैंड के स्वामी होकर नेटिव लैंड में विराजित हैं। बहुत ही अच्छी स्थिति बनाते हैं कि यदि आप विदेश यात्रा करना चाह रहे हो, यदि आप व्यापारिक यात्रा करना चाह रहे हो तो आपके भाग्येश के साथ की ये युति व्यापारिक यात्रा और भौतिक सुखों को अर्जित करने वाली यात्रा में इस महीने आपके लिए बहुत ही विशेष लाभान्वित योग प्रदर्शित करती हुई पाई जाएगी। दाम्पत्य जीवन की स्थिति पर यदि हम चर्चा करते हैं तो दाम्पत्य भाव के स्वामी आपके बनते हैं चंद्र महाराज। सवा दो दिन से ढाई दिन के अंदर ये स्थानांतरण करते रहते हैं, किंतु एक अवस्था यहाँ पर बहुत अच्छी बनी हुई है कि आपके लग्नेश, भाग्येश और पंचमेश की स्थिति, साथ ही मंगल महाराज की अवस्था आपके दाम्पत्य जीवन में थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग आपको बनाकर रखनी होगी। अन्य अवस्थाओं में ये चार ग्रहों का आशीर्वाद आपके मन को इतना प्रसन्न रखेगा कि स्वतः से दाम्पत्य जीवन की स्थितियों में आप अच्छा खासा टाइम उनके साथ स्पेंड करें। पिछले समय के गिला शिकवा आपके दूर होते हुए दिखाई देंगे। प्रेम संबंधों की स्थिति पर यदि हम चर्चा करते हैं तो प्रेम संबंध की गतिविधियों में भी इसे बैलेंस करने की आपको आवश्यकता होगी। थोड़े से एक्स्ट्रा एफर्ट्स लगाने की स्थिति आवश्यक रहेगी और ओवर एक्सपेक्टेशन इस समय में आपको नहीं करनी है। अन्यत्र अवस्था में आपका प्रेम संबंध गतिविधि का योग भी अप्रैल के महीने में बहुत ही खास रहेगा।
ये आपका वो सर्वशक्तिशाली ग्रह शनि महाराज जो उदयगत अवस्था को प्राप्त कर चुके हैं, इस महीने में बहुत बड़ी राहत की स्थितियां आपके लिए निर्मित करने जा रहे हैं। क्या करना चाहिए ताकि अप्रैल का महीना हमारे लिए यादगार हो, उससे पहले जानिए आपके लिए इस महीने के शुभ अंक, शुभ रंग और शुभ दिवस, जिनका पालन कर कर आप बना सकते हैं अप्रैल के महीने को यादगार। कोई भी बड़ा कार्य यदि आप करने पर सोच रहे हैं, फाइनेंस दृष्टिकोण जो आपको प्रभावित कर सकती है, आर्थिक दृष्टिकोण की स्थितियां आपको प्रभावित कर सकती है, उस स्थिति में प्रयास कीजिए कि अप्रैल के महीने में कोई भी बड़ा कार्य कर रहे हैं, मंगलवार के दिन, बुधवार के दिन, शुक्र और शनिवार के दिन किया हुआ कार्य आपकी सफलता में बहुत अच्छी परसेंटेज ऐड करता हुआ पाया जाएगा। शुभ रंग की यदि हम चर्चा करते हैं तो सफेद रंग, लाल रंग, काला, नीला और साथ में ही हरे रंग का प्रयोजन कर कर खाने में, पहनने में, आसपास के वातावरण में जितना ज्यादा आप इन रंगों का प्रयोजन करेंगे, सकारात्मक ऑरा आपके लिए बहुत ही अच्छे स्वरूप में बनकर आता है। शुभ अंक की यदि हम चर्चा करते हैं, कोई भी बड़ा कार्य करना चाह रहे हो, एक, दो, सात और तीन, इनका सदुपयोग कर कर चाहे सिंगल डिजिट में चाहे मूलांक के टोटल के अंदर इन अंकों का पालन कर कर कोई भी बड़ा कार्य करते हो, उसमें आपकी सफलता की परसेंटेज बहुत अच्छे स्वरूप में आपके लिए कार्य करती है। ब्रह्म की की यदि हम चर्चा करते हैं तो शनि महाराज जो कि आपके लग्नेश हैं, उदयगत अवस्था को प्राप्त कर चुके हैं। ओम शन शनैश्चराय नमः का जाप इस महीने में लगातार कीजिए। शनि चालीसा का पाठ करना या सुनना, दोनों में से जो भी संभवत स्थिति बनती है जरूर से कीजिए, बेहद सुंदर अवस्था के लाभ देखने को मिलते हैं। तीन हनुमान चालीसा का इस पूरे महीने में यदि नित्य आप पाठ करते हैं, आपके लिए मनोरथों को पूर्ण करना, भौतिक सुखों की स्थिति में पुष्टता और धन की अवस्थाओं में मंगल महाराज का मिलेगा परिपूर्णता से आशीर्वाद। आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी आपको पसंद आएगी। कल फिर से एक नई जानकारी लेकर आपके सामने उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।